Hey guys, welcome to the channel and finally RJ Academy ने complete कर ली है 1000 subscribers और 4000 आर का वोस्ट टाइम यानि RJ Academy का चैनल हो गया है monetize और अब होने वाली है पैसो की बारी इतनी भी नहीं, जितना भी पैसा आएगा, अच्छा लगेगा, सबको अच्छा लगता है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जितने भी मेरे वीवर्स हैं, जितने भी मेरे सब्सक्राइबर्स हैं या फिर वो सभी लोग जिनोंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, पर वो चुपके चुपके वीडियो देख रहे हैं, उन सभी को thank you very much, क्योंकि अगर आप लोग नह काफी नहीं, सारी वो ही help करता है, मुझे बिल्कुल नहीं आती, and to my father, जो मुझे time and space देते हैं, कि मैं आप लोगों के लिए videos को shoot कर सब्सक्राइब, इस वीडियो के अंदर अपने experience को share करूँगा, कि कैसे मैं इस achievement को achieve किया है, अगर आप भी अपना एक YouTube channel बनाना चाहते हो या फिर already आपका एक YouTube channel है, बट वो monetized नहीं है, तो इस वीडियो के अंदर आपके साथ 5 ऐसे point share करूँगा, जिनको अगर आपने follow किया, तो आपकी काफी help होगी, अपने educational channel को grow करने के अंदर, तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को like कर सकते हो, चैनल के वीडियो की और, और सबसे पहले बात करते हैं, point number one, competition, competition पहले भी बहुत था, competition आज भी बहुत है, और competition आने वाले date के अंदर और भी ज्यादा increase होने वाला है, तो अगर आप लोग सोच रहे हो चैनल बनाने की, तो सोचो मत, time बिल्कुल भी मत वेस्ट करो, जल्दी से वीडियो अपलोड करना शुरू कर दो, but now the question is, कि इतने competition के अंदर आप कैसे अपने YouTube चैनल को grow कर सकते हो, तो इसके इसके अंदर सबसे जरूरी है कि जो वीडियो आप लोग अपलोड करने वाले हो, उसकी quality बहुत ही अच्छी हो, एक अच्छी quality से मेरा मतलब है कि आपके वीडियो के अंदर, ओडियो quality भी ठीक होनी चाहिए, वीडियो quality भी ठीक होनी चाहिए, साथ ही साथ lightning का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, एक अच्छी audio quality के लिए आप लोग mic यूज कर सकते हो, वीडियो आज कल आप लोग HD के अंदर शूट कर सकते हो, अपने smartphone की हैल lightning proper नहीं होई, तो आपकी audience आपसे connect नहीं कर पाएगी, वो आपकी वीडियो को start करेगी और 10 seconds, 5 seconds के अंदर वीडियो के बंद कर देगी, तो lightning बहुत important factor है, अगर आप लोग YouTube के उपर, या फिर online platform के उपर पढ़ाना चाहते हो, तो lightning का भी ध्यान रखना है, audio quality का भी ध्यान और video quality का भी ध्यान रखना है, अगर आप लोग जानना चाहते हो, कि मैं अपनी chemistry की video किस तरीके से shoot करता हूँ, तो आप लोग comment box के दिर मुझे पता सकते हो, ताकि मैं आपके लिए एक video upload कर सकूँ, आपकी उससे भी काफी ज़्यादा help हो जाएगी, quality के साथ साथ आपको quantity क के उपर भी focus करना पड़ेगा, जितनी ज़्यादा आपके पास number of videos होगी आपके channel के उपर, YouTube को आपके channel के बारे में उतना ही ज़्यादा पता होगा, और वो एक सही audience तक आपकी video को पहुचा पाएगा, तो quantity भी matter करती है, आज जब मेरा channel monetize हुआ है, इस time के उपर, RJ Academy के अगर आपने इनको follow किया, तो आप लोग चार से पाच महिने के अंदर ही अपना channel को monetize कर दोगी, क्योंकि काफी कुछ सीखा है, मैंने इन आट कोईनों के अंदर बहुत सारी गलती ऐसी किये हैं, जो मैं आपको इस video के अंदर बताने वाला हूँ, अगर आप लोगों ने उ videos on same category या फिर same topic, अगर आप एक education channel खोल रहे हो, तो कोईशिश करो कि आप लोग एक ही subject related videos जालो, अगर आप लोगों ने subject change किया, तो उससे काफी जादा problem हो सकती है, मान लीजे कि आप लोगों ने एक channel शुरू किया, जिसके अंदर आप लोग मैस पढ़ाते हो बच्चों को आपने दो महीने तक math की videos जाली, तो YouTube आपकी videos को उनी audience को target करेगा, जो math पढ़ते हैं, अब all of a certain अगर आपने दो महीने के बाद एकदम से chemistry की उड़ डाल दी, तो जब वो video आपकी सभी audience के पास जाएगी, आपके जो impression है, आपके जो video है, वो जब उन audience को दिखेगी, तो आ आप लोग एक ही subject के rated videos जालें, बार-बार subject change ना करें, बट अगर आप कोई experiment करा जाते हो, तो experiment कर सकते हो, कि आपकी audience को क्या पसंद है, आप लोग उसके हिसाब से experiments कर सकते हो, लेकिन अगर आप लोग एक ही topic को चूज करोगे, तो आपके लिए वो अच्छा होने वाला है, Point No.3, बहुत ही important point है, discipline, इसे में अभी तक खुद follow नहीं कर पा रहा हूं, बहुत कोशिश करता हूं, discipline के अंदर वीडियो डालने की, regular intervals के उपर वीडियो डालने की, लेकिन नहीं डाल पाता, कोई नो कोई काम आ जाता या फिर किसी ना किसी reason से videos नहीं डाल पाता, लेकिन अगर आप अपना YouTube चैनल बना लो, तो कोशिश करो कि starting के 5-6 महिने तक regularly अपनी videos को upload करो, मैंने RG Academy के YouTube चैनल के उपर total 108 वीडियो डाली है, 8 महिने के अंदर मेरा चैनल क्या हुआ है, monetize हुआ है, लेकिन मैंने 8 महिने के अंदर अपनी 108 वीडियो जा ली, अगर मैं चाहता चार महिने के अंदर भी डाल सता था, अगर मैं regularly डालता तो शायद जल्दी मेरा चैनल जो है, वो monetize हो जाता, तो इस गलती को आप लोग बिल्कुली मत की, आप अपना खुद का एक YouTube चैनल बनाना चाहते हो, तो कोशिश करो कि आप लोग स्टार्टिंग ये 5-6 महिने के अ मैंने observe किया है, जब भी मैंने वीडियो जालनी बंद की है, मेरा जो ग्राफ है रीच का वो नीचे आजाता था, जब भी मैंने वापस सीवी डाली है, वो ग्राफ जो है वो ऊपर चला जाता था, तो मैंने काफी जाधा ब्रेक ली हैं, इसलिए मुझे काफी टाइम लगा अपने चैनल को मोनेटाइज करवाने के लिए, लेकिन अगर आपने चैनल को स्टार्ट कर रहे हो, तो यह गलती बिल्कुल भी मत कीजेगा, स्टार्टिंग के पांच महीने, रेगुलरली वीडियोस अप्लोड करो, बिल्कुल भी चिंता मत करो कि वीउस कितने आ रहे हैं, comments कितने आ रहे हैं, like कितने आ रहे हैं उनकी चिंता मत करो, regularly आप लोग videos upload करते रहो, अगर आपके content में दम है, तो वो जरूर चलेगा, आपका channel कभी न कभी, जरूर grow करेगा, but regular video upload करने के चकर में, आपको अपनी quality नहीं खोनी है, आपको अपनी quality maintain रखनी है, और quality को maintain करते हुए ही, आपको regular videos upload करनी है, अब YouTube पार्ट टाइम नहीं रह गया, आपको इसको full time ही कर start करना पड़ेगा, अब competition इतना ज़ादा है कि आप लोग दिन के अंदर 1 घंटा-2 घंटा निकाल कर video नहीं बना सकते, अगर आप लोग दिन में 1 घंटा-2 घंटा निकाल कर video बना रहे हो, तो उसकी quality आप लोग maintain नहीं कर पाऊगे, तो yes, अब आपको YouTube full time ही करना पड़ेगा, अगर आपको educational field के अंदर अपना YouTube channel बनाना है, तो आपको full time YouTube ही करना पड़ेगा, आप आप लोग साथ में कुछ और चीज नहीं कर सकते, अगर साथ में आप लोग कुछ चीज करोगे, तो आप लोग regularly अच्छी quality के साथ YouTube पे वीडियोज नहीं डाल पाऊगे, तो try करो कि आप लोग 5-6 महिने, सिर्फ और सिर्फ यूट्योब को देशको और 5-6 महिने तक डेली वीडियोज को अपलोड करो, पॉइंट नंबर 4, connect with your audience, जब भी आप कोई वीडियो अपलोड करते हो, अगर आपकी ओडियोज वीडियो को देखेगी, तो या तो वो उस वीडियो की वीडियोज वो देखना स्टार्ट करेगी, तो बहुत ज़रूर यह है, स्टार्टिंग फेल्स के अंदर, आपकी जो पैसा एक एजुगेटर को मिलता है, लेकिन मैं फिर भी इस पॉइंट को बता रहा हूँ, कि आप लोग पैसे को सोचकर YouTube के ओपर मत आना, क्योंकि मैं पिछले आठ महीने से वीडियो बना रहा हूँ, और अगर मैं YouTube के ओपर वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं अपना दिमाग में कई बार आ सकता है, कि यहाँ पर बिल्कुल भी पैसा नहीं है, तो मैं यहाँ पर टाइम वेस्ट क्यों कर रहा हूँ, तो आप लोग पेशन्स रखिए, टाइम लगता है, चैनल ग्रोग करने के अंदर वीडियो को अप्लोड करते रहिए, कभी ना कभी कोई ना कोई वीडियो ज़रूर वाइल होगी, और आपके पास भी एक अच्छा खास सब्सक्राइबर बेस होगा, और आपकी भी अच्छी खासी इंकम हो जाएगी यूट्यूब के थुरू, तो अगर आप अपना एक एजुकेशनल यूट्यूब चैनल खोलना चाहते हो, तो आपको इन पाच पॉइंट का ध्यान रखना पड़ेगा, कॉंपेटिशन बहुत है, उसको अवरकम करने के लिए, क्वालिटी और क्वानिट कीजिए, और साती सात, सबसे जरूर यह की पेशन्स रखिए, कभी न कभी आपका चैनल जरूर ग्रो करेगा, कोई नो कोई वीडियो जरूर वायल होगी, बस आप क्वालिटी को मेंटेन करकर वीडियो अपलोड करते रहिए, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होग कर अपको बटसे जरूर कंपवियो जरूर यह कि दिसम का बटसे जरूर ऱूर यहोगी आपको